Welcome to Nai Subah's exciting world of stories, Timeless Tales, a fabulous initiative for all the story lovers out there. Brought to you by Nai Subah, narrated by Hajra Saleem.
Albert Einstein को कौन नहीं जानता। अगर ये कहा जाए कि वो तारीख के सबसे बड़े साइंसदान थे तो ये गलत ना होगा। He was a genius. वो मुश्किल से मुश्किल तरीन सवाल चुटकियों में हल कर सकते थे। जहां एक आम इंसान की सोच खत्म होती है, आइंस्टाइन की समझ वहां से शुरू होती थी। उनकी थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी ने फिजिक्स का नक्शा बदल दिया और इस पर उन्हें नोबेल प्राइज से भी नवाजा गया। उनकी सलाहियतें देखकर लोग ये समझते थे कि आइंस्टाइन का दिमाग बाकी लोगों से मुख्तलिफ और मुनफरिद होगा और कहीं ना कहीं उन्हें खुद भी इस बात का अंदाज़ा था। इसलिए वो नहीं चाहते थे कि उनके मरने के बाद उनके जिस्म के किसी भी हिस्से पर कोई तजुर्बा या तहकीक की जाए। वो तो ये चाहते थे कि उनके मरने के बाद उन्हें जलाकर राख कर दिया जाए, लेकिन उनकी इस हिदायत और आखिरी ख्वाहिश पर अमल नहीं किया गया और वही हुआ जिसका उन्हें डर था। अठारह अप्रैल उन्नीस सौ पचपन को प्रिंसटन हॉस्पिटल में जब उनका इंतकाल हुआ तो ऑटोप्सी करने के लिए जो डॉक्टर आए उन्होंने छुपके से आइंस्टाइन का दिमाग निकाल लिया। वो जानना चाहते थे कि दुनिया के सबसे ज़हीन इंसान के दिमाग में ऐसी क्या खास बात थी। इस जुर्रत और गुस्ताखी करने वाले शख्स का नाम डॉक्टर थॉमस हार्वी था। उन्हें इस चोरी पर पकड़े जाने के अंजाम से ज्यादा इस पहेली को सुलझाने में दिलचस्पी थी। कुछ दिनों बाद जब प्रिंसटन हॉस्पिटल को इस बात का पता चला तो उन्होंने डॉक्टर हार्वी को नौकरी से निकाल दिया। जैसे तैसे उन्होंने albert einstein के बेटे हांस एल्बर्ट को मनाया कि वो अपनी तहकीक जारी रखें और दुनिया के सामने उनके वालिद के दिमाग से जुड़े सारे राज अफशां कर दें। लिहाजा इजाज़त लेने के बाद वो आइंस्टाइन के दिमाग को लेकर पेंसिल्वेनिया के शहर फिलाडेल्फिया आ गए। वहां पहुंचकर उन्होंने उस ब्रेन की हर एंगल से तस्वीर ली और फिर उस ब्रेन के दो सौ चालीस छोटे छोटे टुकड़े करके उन्हें अलग अलग जार्स में प्रिजर्व कर दिया। वो दिन रात अपने घर की बेसमेंट में छुपकर उन टुकड़ों पर तजुर्बे करते। डॉक्टर हार्वी आइंस्टाइन के दिमाग पर तहकीक करने में इस कदर मशगूल हो गए थे कि उन्हें और किसी चीज का होश नहीं रहता था। आए दिन इस मसले को लेकर उनकी बीवी का उनसे झगड़ा होता रहता और वो डॉक्टर हार्वी को धमकी देती रहती थी कि मैं एक दिन इस सड़े गले दिमाग को उठाकर कहीं फेंक दूंगी। बात इस हद तक बढ़ गई कि नौबत तलाक तक जा पहुंची और वो दोनों अलग हो गए। इसके बाद डॉक्टर हार्वी कैंसस आ गए और वहां एक बायोलॉजिकल टेस्टिंग लैब में मेडिकल सुपरवाइजर की नौकरी करने लगे। काम के दौरान भी वो बस आइंस्टाइन के ब्रेन के बारे में ही सोचते रहते। इस फितूर के बायस बिल आखिर उनका मेडिकल लाइसेंस जब्त कर लिया गया और उन्हें मजबूरन प्लास्टिक का सामान बनाने वाली एक फैक्ट्री में नौकरी पर लगना पड़ा। डॉक्टर हार्वी एक ज़हीन पैथोलॉजिस्ट थे और पोस्टमार्टम करने में माहिर थे, लेकिन इतने साल रिसर्च करने के बाद उन्हें देर से ही सही मगर इस बात का एहसास हो गया कि इस ब्रेन पर अकेले रिसर्च करने की कोशिश करना उनकी सबसे बड़ी गलती थी। और फिर अपनी उस गलती को सुधारने के लिए उन्होंने एक अहम फैसला किया। कहानी ने आगे क्या मोड़ लिया, ये जानने के लिए इंतजार कीजिए अगले हिस्से का।